Hello guys, this is Pragya and welcome back to my channel. I hope you all are doing good. और आज की वीडियो में हम करने वाले हैं बहुत ही सिंपल सा इजी सा मेकअप लुक। उसकी आईज़ हमने थोड़ी सी bold रखी हैं, तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले मैं यहाँ लगा रही हूँ फाउंडेशन। ये मार्स का फाउंडेशन है, सॉरी मैं दिखाना भूल गई। इट्स वेरी नाइस फाउंडेशन और बहुत ही अफोर्डेबल है ये फाउंडेशन, बहुत अच्छा इसका फिनिश आता है। फाउंडेशन को मैंने अच्छे से स्प्रेड किया ब्रश के साथ ही, और कोई ब्रशेस के स्ट्रोक भी नहीं दिखते हैं इस फाउंडेशन में। I like this foundation. Foundation को लगाने के बाद में मैंने यूज़ किया कंसीलर। ये इनसाइट का कंसीलर है, बहुत अच्छा कंसीलर है, अच्छी कवरेज देता है। कंसीलर को मैंने जहाँ जहाँ मुझे यूज़ करना था वहाँ मैंने थोड़ा सा लगाया, और मैंने क्या किया, जहाँ डार्क सर्कल्स थे वहाँ पे थोड़ा सा ऑरेंज करेक्टर यूज़ किया, बहुत थोड़ा सा, और उसके बाद में इसको ब्लेंड कर लिया। ऑरेंज करेक्टर जो है वो मैंने बहुत ही कम क्वांटिटी में यूज़ किया था, क्योंकि मुझे बहुत थोड़ा सा ही यूज़ करना था। ज़्यादा फिर लगाते हैं तो ऑरेंज हो जाता है, जो कि नहीं अच्छा लगता है। उसके बाद में मैंने यूज़ किया यहाँ पर प्लम का ब्लश, जो कि अभी मैंने नया ही यूज़ किया है। बहुत ही अच्छा पिगमेंटेशन है इसका। और ये जो शेड है ये डस्की स्किन टोन हो, मीडियम स्किन टोन हो, ये हर स्किन टोन पर ये शेड जाएगा। बहुत ही अच्छा और प्यारा ये शेड है और इसका फॉल आउट बिल्कुल भी नहीं है। मैंने पहले बहुत कम यूज़ किया, उसके बाद थोड़ा ज़्यादा लगाया उसको बिल्ड करने के लिए। अभी भी मैंने बहुत कम यूज़ किया है, क्योंकि अगर मैं ज़्यादा लगाऊंगी तो बहुत ज़्यादा पूरे फेस पे फिर ब्लश ही ब्लश दिखेगा। बट बिल्डेबल कवरेज है, आपको जितना कलर अपनी चिक्स पे चाहिए आप उस हिसाब से बिल्ड कर सकते हैं। ब्लश को लगाने के बाद में मैंने यूज़ किया एक बहुत ही अच्छा हाइलाइटर, जो कि मैं बहुत टाइम से यूज़ करती हूँ। ये मेबलिन का हाइलाइटर है और बहुत कम क्वांटिटी में यूज़ किया फेस को हाईलाइट करने के लिए, जहाँ जहाँ मुझे हाइलाइटर लगाना था, बेसिकली जो चीक बोन्स होती हैं वहाँ पर। उसके बाद मैं यूज़ कर रही हूँ आईब्रो पेंसिल, और बहुत ही नेचुरल मैं रखूँगी अपनी आईब्रोज़ को। बस थोड़ा थोड़ा सा मैंने फिल किया है, ज़्यादा फिल नहीं किया है, क्योंकि जो नेचुरल जो मेरी आईब्रोज़ की शेप है मैं उसी को फॉलो कर रही हूँ। यहाँ पर एक्स्ट्रा बड़ा बड़ा आईब्रोज़, नकली आईब्रोज़ नहीं बनाऊँगी, क्योंकि उससे आपका फेस बहुत ही ख़राब दिखता है। उसके बाद मैं यूज़ कर रही हूँ wet and wild <laughs> wet and wild का आई शेडो पैलेट। बट मुझे इसके कुछ कलर्स पैची लगे, जो कि यहाँ पे भी आप देख सकते हैं बहुत अच्छे से ब्लेंड नहीं हो पा रहा है, और मुझे काफ़ी टाइम लग गया इसको ब्लेंड करने में, क्योंकि बहुत पैची हो रहे थे। यहाँ पर मैंने क्लीन ब्रश लिया और उसके साथ इसको ब्लेंड किया। उसके बाद मैं यूज़ कर रही हूँ ब्लैक काजल, यह है फेसेस कैनेडा का, और अपनी अपर लैश लाइन को काजल लगा रही हूँ अच्छे से। इससे आपकी जो लैशेज़ हैं वो फुल दिखती हैं। और उसके साथ साथ मैंने थोड़ा सा काजल अपनी लैश लाइन पर ऊपर की तरफ़ भी लगाया और उसके बाद में उसको मैंने अच्छे से स्मज कर लिया एक एंगुलर ब्रश की हेल्प से। इसको स्मज करने के बाद में आई लुक जो है ऑलमोस्ट कंप्लीट हो चुका है। आई शेडो मैं एक शिमरी वाला और यूज़ करूँगी अपनी आईलिड के ऊपर इसको अच्छे से स्मज करने के बाद में। सेम जो है वही वाला आई शेडो पैलेट यूज़ करूँगी और और ये गोल्डन कलर का शिमर है जो कि मैंने अपनी फिंगर टिप से लिया है और फिंगर के साथ ही मैं इसको अप्लाई कर रही हूँ अपनी आईलिड के ऊपर। और I look complete हो चुका है, बस हम मस्कारा और लगाएँगे। पहले मैं आईब्रोज़ पे मस्कारा लगा रही हूँ ताकि आईब्रोज़ अपनी जगह पर सेट रहें पूरे दिन। ये जेल मस्कारा लगाने के बाद में आईब्रोज़ जो हैं वो हिलती नहीं है अपनी जगह से। उसके बाद मैं यूज़ कर रही हूँ मस्कारा। ये वाला मस्कारा जो है मैंने लगाया लेकिन ये सूख चुका है, तो फिर मैंने दूसरा मस्कारा यूज़ किया, ये है मेबलिन का। और जो पहले वाला मैं यूज़ कर रही थी वो था गश ब्यूटी का। ये वाला मस्कारा मैंने यूज़ किया अपनी आई को थोड़ा सा वॉल्यूमाइज़ करने के लिए। उसके बाद मैं लिपस्टिक लगा रही हूँ। बहुत ही सुंदर ये पीची शेड है लिपस्टिक का, ये प्लम का लिपस्टिक है। इस I look को ये लिप शेड अच्छे से कॉम्प्लीमेंट कर रहा था। ये लुक जब एक साथ कंप्लीट हुआ तो बहुत ही सुंदर लग रहा था I look भी और ये लिपस्टिक का शेड भी। So this is the completed look. आपको कैसा लगा ये वीडियो मुझे कमेंट सेक्शन में जाकर ज़रूर बताना। मैं आपसे मिलती हूँ मेरी नेक्स्ट वीडियो में। Till then take care, bye.